नवरात्रि की नवमी के बाद दसवें दिन जवारा विसर्जन के लिए देवनारायण मंदिर से आरती के बाद प्रसाद दोपहर के ठीक दो बजे सभी देवी देवताओं के साथ निशान लेकर ढोल ढमाके के साथ बाड़ी निकाली गई, जिसमें देवनारायण मंदिर से बाड़ी प्रारंभ हुई, शंकर मंदिर पहुंची, जहां पर जवारे विसर्जन किए गए। सभी देवी देवता देवनारायण भगवान के ध्वज के पीछे पीछे चल रहे थे, जिसपर बड़ी श्रद्धा और भक्ति के साथ भक्तजन भी अपने कुल देवताओं के साथ बड़ा जनसमूह उसमें देखने को मिला। देवनारायण मंदिर से निकलने वाली बाड़ी सबसे बड़ी बाड़ी आलोट में मानी जाती है। आलोट से राकेश चौहान की रिपोर्ट।